Hello guys, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में गाइस हम रिव्यू करने वाले हैं फेयर एंड लवली की ग्लो एंड लवली जो है आयुर्वेदिक फेयर क्रीम का। इस क्रीम का क्या आपको बेनिफिट्स मिलेगा, साथ ही बात करेंगे इसको इस्तेमाल करने यानी कि इसको लगाने का सही तरीका क्या है ताकि इससे मिलने वाले लाभ हमें मिल सके। गाइस ये glow and lovely Ayurvedic cream है, इसमें 16 प्रकार के आयुर्वेदिक जो है हर्ब्स का इसके अंदर जो है मिक्सचर किया गया है। इसके अंदर जो है मिल्क, चंदन, वाइट जर्म ऑयल और मंजिष्ठा के लोटस का जैसे आयुर्वेदिक हर्ब्स का इसके अंदर मिक्सचर किया गया है, जो कि हमारी स्किन को काफ़ी ब्राइट और काफ़ी ग्लोइंग लुक प्रोवाइड करने का काम करती है और साथ ही हमारी स्किन को जो है काफ़ी ज़्यादा हाइड्रेट रखती है। और इसी के साथ साथ हमारी स्किन पर एक्ने के मार्क्स और डार्क स्पॉट्स हो उनको जो है ये रिमूव करने का काम करती है, उनको ये काफ़ी ज़्यादा ये हाइड कर देती है। अब गाइज़ ये सारे बेनिफिट्स आपको तभी मिलेंगे जब आपको इसको लगाने का सही तरीका पता होगा। तो आइए गाइज़ अब बात कर लेते हैं इसको किन स्किन टाइप जो है इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। गाइज़ इसको नॉर्मल कॉम्बिनेशन और ड्राई स्किन वालों के लिए काफ़ी अच्छी है रहने वाली है। अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आप इसका इस्तेमाल करने से बच सकते हैं। अब गाइज़ अगर आप इसका डेली इस्तेमाल करते हैं, डेली आप इसको अपनी स्किन पर अप्लाई करते हैं तो आपको इस क्रीम के साथ साथ आपको जो है एक सनस्क्रीन की भी अलग से जो है ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि इसके अंदर जो है एफ पी एफ को ऐड नहीं किया गया है, इसलिए सन प्रोटेक्शन के लिए आपको अलग से सनस्क्रीन भी इसके अंदर जो है इसको लगाने के बाद जो है सनस्क्रीन आपको अपने फेस पर जो है अप्लाई करनी पड़ेगी। अब गाइस बात कर लेते हैं इसको इस्तेमाल करने यानी कि इसको लगाने का सही तरीका क्या है। गाइस सबसे पहले आपको अपने फेस को नॉर्मल फेस वॉश से वॉश कर लेना है। उसके बाद जो है इस क्रीम को डॉट डॉट करके पूरे फेस पर आपको जो है अप्लाई करना है और उसके बाद जो है आप इसको पूरा डे जो है लगा हुआ छोड़ दें। आप इसको मॉर्निंग में भी लगा सकते हैं, घर से बाहर जाने से पहले भी आप इसका अप्लाई कर सकते हैं, या फिर आप रात के समय एज ए नाइट क्रीम के तौर पे भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट इसका देखने के लिए मिलेगा। आपके फेस से रिलेटेड आपके फेस से डार्क स्पॉट्स की प्रॉब्लम वो दूर हो जाएगी, आपका फेस काफ़ी ब्राइट नज़र आएगा, काफ़ी ग्लोइंग लुक आपको जो है देखने के लिए मिलेगी। तो गाइस ये था glow and lovely Ayurvedic cream का रिव्यू। गाइस अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।